नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जो आपके दिल को छू लेगी। ये कहानी है एक बेटे की जिसने अपने पिता को 20 साल बाद खोजा और उनसे मिलकर जो भावनाएं उमड़ी वो हर किसी के लिए एक मिसाल बन गई है। आज का हमारा वीडियो है पिता को खोजते हुए भारत पहुंचा बेटा, 20 साल बाद हुई मुलाकात से कुछ यूं हुआ भावुक। ये कहानी है सुखपाल सिंह और उनके बेटे रिन ताकाहाता की, जो 20 साल बाद पहली बार मिले। चलिए जानते हैं कि कैसे ये मुलाकात हुई और क्या खास था इस पिता पुत्र के मिलन में। अमृतसर, पंजाब का वो शहर जहां 21 वर्षीय जापानी छात्र रिन ताकाहाता अपने पिता सुखपाल सिंह से मिलने पहुंचे। रिन लंबे समय से अपने पिता को ढूंढ रहे थे, लेकिन उनके पास सिर्फ एक नाम, एक पुराना पता और अपनी मां सची ताकाहाता द्वारा रखी गई एक फोटो थी। रिन ने कॉलेज में फैमिली ट्री बनाने के असाइनमेंट के दौरान अपने पिता का पता लगाया। ओसाका यूनिवर्सिटी ऑफ आर्ट्स में पढ़ाई करने वाले रिन के दिल में अपने पिता से मिलने की चाहत थी और इसी चाहत ने उन्हें भारत की मिट्टी तक खींच लाया। फतेहगढ़ में स्थानीय लोगों की मदद से रिन ने अपने पिता का पता लगाया, लेकिन जब वो पहुंचे तो सुखपाल सिंह घर पर नहीं थे। वो अपने ससुराल में रक्षाबंधन मना रहे थे। लेकिन जब सुखपाल को फोन आया और उन्होंने सुना कि उनका बेटा उनके दरवाजे पर खड़ा है, तो वो चौंक गए और तुरंत अपने परिवार के साथ घर की ओर दौड़ पड़े। 20 साल बाद अपने बेटे को देखकर सुखपाल सिंह के आंसू छलक आए। उन्होंने रिन को गले लगाया और उस पल की खुशी को शब्दों में बयां करना मुश्किल था। ये मिलन सिर्फ एक पिता और पुत्र का नहीं, बल्कि उन दो देशों का भी था जिन्हें ये दोनों जोड़ते हैं। सुखपाल सिंह के परिवार ने भी रिन का दिल खोलकर स्वागत किया। उनकी बेटी ने रिन को राखी बांधी और इस तरह रिन भी इस परिवार का हिस्सा बन गए। ये कहानी हमें ये सिखाती है कि सच्चा प्यार और अपनापन दूरियों से नहीं, दिलों से मापा जाता है। रिन और सुखपाल की इस भावुक कहानी से हमें यही सीख मिलती है कि परिवार का प्यार कभी भी खत्म नहीं होता, चाहे वक्त और दूरी कितनी भी हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम आपके लिए और भी ऐसी ही दिल छू लेने वाली कहानियां लाते रहेंगे। धन्यवाद और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में।